हेलो फ्रेंड, तो आपका फिर से बहुत बहुत स्वागत है मेरे चैनल Sudo Power पे। और इस एपिसोड के अंदर हम लोग सीखने वाले ज्वाइन, जिसके अंदर खास करके हम लोग सीखेंगे Inner Join। वैसे तो MySQL के अंदर बहुत सारे ज्वाइन अवेलेबल है, आप देख सकते हो left join, right join, cross, ANSI, non ANSI, self. तो उसमें से हम लोग फिलहाल सीखने वाले Inner Join, और बाकी जो है वो आगे आने वाले एपिसोड में मैं आपको सिखाऊंगा। और ये जो ज्वाइन है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, database का काम होता है टेबल में से डेटा फैच करना। तो जनरली हम लोग दो तीन टेबल को ज्वाइन करके हम लोग डेटा फैच करते, तो इसलिए आपको ये ज्वाइन सीखना काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो ये एपिसोड भी आपको पूरा पूरा देखना, तो चलो स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड, सबसे पहले हम लोग देख लेते हैं व्हाट इज़ SQL join. तो जब हम लोग सिलेक्ट की क्वेरी लिखते हैं, फिलहाल तो हम लोगों ने अभी जितना भी सीखा उसके अंदर हम लोग एक ही टेबल के अंदर से हम लोग रिकॉर्ड फैच कर रहे थे, लेकिन अभी हम लोग ज्वाइन का यूज़ करेंगे और इसके अंदर दो तीन टेबल को कंबाइन करके हम लोग डेटा फैच करने वाले। तो फ्रेंड, मैंने व्हाइट बोर्ड ओपन कर लिया और इसके अंदर मैं पहले आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ कि कौन से हम लोग टेबल बनाने वाले और उनके अंदर हम लोग किस तरीके से ज्वाइन करेंगे। तो हम लोग इसके अंदर online शॉपिंग का database बनाने वाले। तो शॉपिंग करते हैं तो हम लोग उसके अंदर मतलब हम लोग को कौन कौन से टेबल बनाने पड़ेंगे। तो शॉपिंग के अंदर पहले तो यूज़र आएगा, फिर प्रोडक्ट आएगा, फिर ऑर्डर होगा। तो इस तरीके से हम लोग तीन टेबल बनाने वाले। तो database का नाम मैं पहले रख देता हूँ। तो database का नाम तो आप कुछ भी रख सकते हो, लेकिन मैं रखता हूँ दुकान। ठीक है फ्रेंड्स, तो दुकान मैंने database का नाम रखा है। तो इसके अंदर हम लोग अभी सबसे पहले जो टेबल बनाएंगे वो होगा वो होगा हमारा यूज़र का टेबल। आप उसको कस्टमर नाम भी दे सकते हो। तो मैं फ़िलहाल तो टेबल का जो नाम है वो मैं रखता हूँ कस्टमर। ठीक है फ्रेंड्स, तो मैं यहाँ पे नाम लिख देता हूँ कस्टमर्स। तो कस्टमर टेबल के अंदर कौन कौन सी फील्ड होगी तो वो अभी हम लोग इसके अंदर रख देते हैं टेबल के अंदर। तो कस्टमर के अंदर कस्टमर आईडी होगा, उसके बाद कस्टमर का नाम होगा, फिर उसके बाद उसका एड्रेस हम लोग डाल देते हैं, उसके बाद कस्टमर का फ़ोन नंबर, क्योंकि हम लोग उसको होम डिलीवरी करेंगे तो उसका एड्रेस, फ़ोन नंबर वो सब हम लोग को चाहिए। तो कुछ इस तरीके से फ़िलहाल हम लोग इतनी इतनी फील्ड रखते हैं। उसके बाद हम लोग दूसरा टेबल यहाँ पे बनाते हैं जो है प्रोडक्ट का टेबल। तो प्रोडक्ट मैं यहाँ पे लिख देता हूँ प्रोडक्ट्स। तो प्रोडक्ट टेबल के अंदर कौन कौन से फील्ड आएंगी तो वो मैं इसके अंदर रखता हूँ। तो सबसे पहले तो आएगा पीआईडी, उसके बाद प्रोडक्ट का नाम तो मैं रख देता हूँ पी नेम, उसके बाद प्रोडक्ट का जो प्राइस है, कितनी प्राइस में हम लोग उसको बेच रहे हैं तो वो इसके अंदर आएगा। उसके बाद प्रोडक्ट की क्वांटिटी, तो कितनी क्वांटिटी हमारे पास अवेलेबल है। तो इतनी सारे फील्ड फिलहाल मैं प्रोडक्ट टेबल के अंदर रखता हूँ। उसी तरीके से और कितने टेबल, और इसके अंदर और एक टेबल बनेगा तो वो होगा ऑर्डर का। तो कस्टमर को, कस्टमर ने कौन सा प्रोडक्ट ऑर्डर किया, कितनी क्वांटिटी में ऑर्डर किया, तो वो हम लोग किसके अंदर स्टोर करेंगे, तो वो हम लोग स्टोर करेंगे ऑर्डर्स टेबल के अंदर। तो इसके अंदर कौन कौन सी फील्ड आएगी, तो सबसे पहले तो इसके अंदर आएगा ऑर्डर आईडी, तो ओ आईडी में नाम रख देता हूँ। उसके बाद ये ऑर्डर कौन से कस्टमर ने प्लेस किया, तो इसके अंदर आएगा कस्टमर आईडी, जिसको हम लोग नाम देते हैं सीआईडी। उसके बाद वो कस्टमर ने, ये जो कस्टमर है इसने कौन सा प्रोडक्ट ऑर्डर किया, तो उसका मतलब जो प्रोडक्ट है उसकी आईडी हम लोग स्टोर करने वाले, तो इसके अंदर हम लोग स्टोर करेंगे प्रोडक्ट आईडी। उसके बाद उसने प्रोडक्ट की कितनी क्वांटिटी खरीदी, तो वो हम लोग यहाँ पे क्वांटिटी कॉलम के अंदर रख सकते हैं। उसके बाद ये जो ऑर्डर है ये कौन से डे पे प्लेस हुआ, ठीक है फ्रेंड्स, तो डेट भी यहाँ पे डालना मतलब काफ़ी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि कौन से डेट को ऑर्डर आया तो वो भी तो पता होना चाहिए, तो वो डेट मैंने यहाँ पे रख दिया। तो इसके अंदर कौन कौन सी प्राइमरी की है, कौन सी फॉरेन की है, वो हम लोग पहले यहाँ पे देख लेते। तो सिंपल है, कस्टमर जो टेबल है इसके अंदर जो यूनिक आईडी है इसके अंदर सीआईडी, तो इसको हम लोग बना देते हैं प्राइमरी की। उसी तरीके से प्रोडक्ट टेबल के अंदर पीआईडी बन जाएगा हमारा प्राइमरी की। ऑर्डर टेबल के अंदर ये जो ऑर्डर आईडी है वो बन जाएगी प्राइमरी की, ठीक है फ्रेंड्स। तो अभी बचा क्या, फॉरेन की। तो हमारा जो चाइल्ड टेबल है ऑर्डर, ऑर्डर के अंदर जो सीआईडी है और जो पीआईडी है, तो ये क्या है, दो टेबल है, ठीक है। ये कस्टमर और ये जो प्रोडक्ट है ये हमारे पेरेंट टेबल बन गए। तो इनकी जो आईडी है वो हम लोगों ने चाइल्ड टेबल के अंदर रखा हुआ है। तो ये जो सीआईडी है ये बन जाएगा फॉरेन की, और उसी तरीके से जो पीआईडी है वो भी बन जाएगा फॉरेन की, ठीक है फ्रेंड्स। तो ये जो हमारा ऑर्डर टेबल है ये है चाइल्ड टेबल, तो इसके अंदर दो फॉरेन की अभी हम लोगों ने डाला है, ठीक है फ्रेंड्स। तो ये हो गया, मतलब हम लोगों ने database बना लिया। तो अभी कोई कस्टमर हमारे दुकान पे आएगा, कुछ ऑर्डर करेगा, तो उसका हम लोग यहाँ पे रिकॉर्ड हम लोग इंसर्ट करते। तो उसके बाद मतलब आप उसके बाद हम लोग ज्वाइन करेंगे तो आपको आइडिया आएगा। तो समझो एक कस्टमर आया जैसे सी वन, और उसका नाम हम लोग रख देते हैं सूडो, और उसका एड्रेस और उसका फ़ोन नंबर, ठीक है। तो एड्रेस और फ़ोन नंबर मैं रहने देता हूँ। तो कुछ इस तरीके से कस्टमर का रिकॉर्ड है। तो अभी समझो हमारे पास प्रोडक्ट आईडी है पी वन, और उसके बाद प्रोडक्ट का नाम हम लोग यहाँ पे लिख देते हैं डेल लैपटॉप, और उसके बाद उसकी जो प्राइस है वो है फाइव थाउजेंड, और उसके बाद उसकी क्वांटिटी है टेन। तो ये हो गया हमारा प्रोडक्ट का रिकॉर्ड, मतलब कस्टमर के अंदर एक रिकॉर्ड है और प्रोडक्ट के अंदर एक रिकॉर्ड है। उसके बाद ये जो कस्टमर है उसने ऑर्डर प्लेस किया, तो उसका हम लोग ऑर्डर के अंदर रिकॉर्ड यहाँ पे इंसर्ट करते हैं। तो ऑर्डर का पहले तो ऑर्डर आईडी आ जाएगा, उसके बाद ये जो ऑर्डर टेबल है उसके अंदर हम लोग को कस्टमर आईडी और प्रोडक्ट आईडी डालना है, मतलब कॉस्ट कौन से कस्टमर ने कौन सा प्रोडक्ट ऑर्डर किया, तो वो हम लोग अभी सिंपल इंसर्ट करने वाले। तो कस्टमर मतलब सी वन, जो सी वन नाम का जो कस्टमर है उसने ऑर्डर किया पी वन नाम का प्रोडक्ट, तो यहाँ पे पी वन आ जाएगा, मतलब सिंपल आईडी ही आने वाली। उसके बाद उसने एक क्वांटिटी ऑर्डर किया और कुछ इस तरीके से ये डे को उसने ऑर्डर किया, तो ये ऑर्डर टेबल के अंदर रिकॉर्ड आ गया। तो अभी कस्टमर टेबल के अंदर एक रिकॉर्ड है, हमारा प्रोडक्ट टेबल के अंदर एक रिकॉर्ड है और ऑर्डर टेबल के अंदर भी एक रिकॉर्ड है। ठीक है फ्रेंड्स, तो अभी समझो ये जो यूज़र सूडो नाम का जो यूज़र है वो हमारे सिस्टम के अंदर लॉगिन हुआ, फिर उसने चेक किया कि उसने कौन कौन से प्रो, जो प्रोडक्ट है वो ऑर्डर किए, तो उसको हम लोग को क्या दिखाना है, तो उसको हम लोग को ये प्रोडक्ट का नाम भी दिखाना है और उसने कितनी क्वांटिटी ऑर्डर की वो भी दिखाना है, कौन सी डेट को ऑर्डर किया वो भी हम लोग को दिखाना है, और भी बहुत सारे इंफॉर्मेशन हम लोग को उसकी दिखानी पड़ेंगे। तो अगर हम लोग खाली प्रोडक्ट टेबल में से अगर सिलेक्ट स्टार फॉर्म करेंगे तो कस्टमर को खाली प्रोडक्ट का ही जो डिटेल्स है वो दिखेगा, तो ऑर्डर का जो डिटेल है वो तो उसको दिखेगा ही नहीं। तो इस केस में क्या करना पड़ता है, हम लोग को ये जो दोनों टेबल है इन दोनों को हम लोग को करना पड़ेगा कंबाइन, मतलब ज्वाइन करना पड़ेगा, और ज्वाइन करने के बाद जो भी रिजल्ट आएगा वो हम लोग ये कस्टमर को दिखाएंगे। ठीक है फ्रेंड्स, तो कुछ भी जो भी आप सीखते हो, जो भी हम लोग टूल सीखते हैं सॉफ्टवेयर के अंदर, तो वो क्यों बने, वो कुछ ना कुछ जो प्रॉब्लम है उसको सॉल्व करने के लिए बने। ठीक है फ्रेंड्स, तो आपको जो प्रॉब्लम है वो पहले समझना ज़रूरी है, उसके बाद ही आप जो टूल है वो अच्छे से समझ पाओगे, अदरवाइज़ फिर खाली सिंटेक्स सीख के फिर आपका फ़ायदा नहीं है। तो जब हम लोग प्रोडक्ट और ऑर्डर टेबल को कंबाइन करेंगे तो किस तरीके से डेटा आएगा, तो वो डेटा अभी मैं आपको यहाँ पे फाइनल जो डेटा है वो मैं आपको दिखाता हूँ। तो इसके अंदर सबसे पहले तो हम लोग कस्टमर को दिखाएंगे जो भी प्रोडक्ट है उसका नाम, तो यहाँ पे डेल लैपटॉप में लिख देता हूँ लैपटॉप कुछ इस तरीके से। उसके बाद उसने किसने कितनी क्वांटिटी ऑर्डर किया तो वो आएगा हमारे ऑर्डर टेबल से, तो ये आ गया। उसके बाद कौन सी डेट को उसने ऑर्डर किया, तो ये जो भी है डेट 2022 उसने उस डेट को ऑर्डर किया। उसके बाद वो उसका जो भी फाइनल जो भी टोटल अमाउंट है वो कितना हुआ, तो एक क्वांटिटी उसने ख़रीदा है तो उस हिसाब से उसका फाइनल अमाउंट बनता है फाइव थाउजेंड। ठीक है फ्रेंड्स, तो ये जो रिकॉर्ड है ये हमारा फाइनल रिकॉर्ड बनेगा, जिसमें से जिसमें से ये जो क्वांटिटी है और जो डेट है वो हम लोग ऑर्डर टेबल से फैच कर रहे हैं, और ये जो प्रोडक्ट का नाम है और ये जो ये तो हम लोग कैलकुलेशन करके दिखाने वाले हैं उसको, तो खास करके ये जो प्रोडक्ट का नाम है वो हम लोग डिस्प्ले करेंगे प्रोडक्ट टेबल से। तो इस तरीके से दो टेबल को हम लोग को जब भी ज्वाइन करना हो तो उस केस में हम लोग यूज़ करते हैं ज्वाइन। ठीक है फ्रेंड्स, तो जनरली अभी तो हम लोग सिलेक्ट स्टार फॉर्म मतलब product select star from order. तो कुछ इस तरीके से हम लोग अभी सिंपल सिंपल हम लोग सिलेक्ट क्वेरी लिख रहे थे, लेकिन अभी ये दोनों टेबल को हम लोग करने वाले कंबाइन और उसका जो डेटा है वो हम लोग अभी डिस्प्ले करेंगे। तो इन शॉर्ट अभी हम लोग खाली सिंटेक्स ही सीखने वाले, क्योंकि ये database बनाना, टेबल बनाना, फिर उसके बाद उसके अंदर कॉलम ऐड करना, फिर उसके बाद सिंपल सिलेक्ट करना, तो ये सब मैं ऑलरेडी आपको बता चुका हूँ। तो अभी खाली जो सिलेक्ट का सिंटेक्स है उसके अंदर हम लोग थोड़ा सा चेंजेस करेंगे और ये दोनों टेबल के अंदर हम लोग कंबाइन करेंगे और डेटा फैच करेंगे। तो अगर आपको टेबल बनाना सीखना है, database बनाना सीखना है, उसके बाद सिलेक्ट कैसे करते हैं वो सीखना है, तो उसका जो भी टोटल है वो मैं ऑलरेडी पिछले एपिसोड के अंदर अच्छे से बता चुका हूँ। मैंने पूरी Playlist बना के रखा है, तो अगर आपने पिछले एपिसोड नहीं देखे तो देख लेना, उसके बाद ही आपको ये वाला एपिसोड देखना है। ठीक है फ्रेंड्स, तो क्रिएट वाला, क्रिएट टेबल वाला, इंसर्ट रिकॉर्ड वाला, तो ये जो सिंटेक्स है वो मैं इस एपिसोड के अंदर आपको नहीं बताऊँगा, उसके लिए आपको पिछले एपिसोड मेरे देखने होंगे। तो फ्रेंड अभी आ जाओ MySQL वर्कबेंच के अंदर। तो इसके अंदर मैंने ऑलरेडी दुकान नाम का database बना के रखा है, उसके अंदर कुछ इस तरीके से कस्टमर का टेबल मैंने बना के रखा है, फिर उसके बाद प्रोडक्ट का टेबल, उसके बाद ऑर्डर टेबल के अंदर कुछ इस तरीके से फील्ड है और उसके अंदर जो कस्टमर आईडी है और प्रोडक्ट आईडी है उसको मैंने बना दिया है Foreign Key. ठीक है फ्रेंड्स, तो ये सिंटेक्स मैं ऑलरेडी आपको सिखा चुका हूँ और उसी तरीके से उसके अंदर कुछ इस तरीके से मैंने रिकॉर्ड इंसर्ट करके रखे हैं। तो अगर आपको ये जो फाइल है सिंटेक्स वाली फाइल, ये अगर फाइल चाहिए तो इसको मैं डिस्क्रिप्शन के अंदर शेयर कर दूंगा, वहाँ से आपको डायरेक्ट ये सिंटेक्स मिल जाएगा। तो अभी हम लोग सीखते हैं ज्वाइन क्वेरी। तो अभी मैं यहाँ पे दूसरी फाइल बना लेता हूँ, उसके अंदर database यूज़ database. तो ये ऊपर लिखने से मतलब नीचे जब जब हम लोग सिलेक्ट क्वेरी लिखेंगे तो बार बार हम लोग को database का नाम नहीं लिखना पड़े, इसलिए आप ये वाला सिंटेक्स यूज़ कर सकते हो। तो इसके अंदर अभी हम लोग जनरली क्या कर रहे थे, तो कुछ इस तरीके से हम लोग सिलेक्ट क्वेरी लिख रहे थे, जिसके अंदर कुछ इस तरीके से डेटा आएगा। तो ऑर्डर टेबल के अंदर प्रोडक्ट आईडी है, कस्टमर आईडी है, तो हम लोग को इसमें पता नहीं चल रहा है कि कौन से कस्टमर ने ऑर्डर किया। खाली कस्टमर की यहाँ पे आईडी है, आईडी से तो हम लोग को नहीं पता चलेगा। कस्टमर का नाम हम लोग को जानना है, उसका एड्रेस हम लोग को जानना है, फ़ोन नंबर हम लोग को जानना है, फिर कौन सा प्रोडक्ट है वो भी हम लोग को जानना है। तो इसलिए हम लोग को करना पड़ता है टेबल के अंदर ज्वाइन। तो उसका सिंटेक्स अभी हम लोग सीखने वाले। तो इसके अंदर सिंपल लिखो सिलेक्ट स्टार फ्रॉम ऑर्डर्स और इसके बाद आपको लिखना है Inner Join. इसको आप चाहो तो एक लाइन में भी लिख सकते हो, लेकिन मैं उसको न्यू लाइन के अंदर लिख रहा हूँ तो आपको समझने में इजी पड़ेगा। तो Inner Join के बाद आपको कौन से टेबल के साथ आपको ज्वाइन करना है, तो ऑर्डर टेबल को कौन से टेबल के साथ ज्वाइन करना है, तो हम लोग को ज्वाइन करना है प्रोडक्ट टेबल के साथ। और इन दोनों के बीच में कौन कौन सी चीज़ कॉमन है, ठीक है फ्रेंड्स। तो जो ऑर्डर टेबल के अंदर प्रोडक्ट आईडी है वही प्रोडक्ट के अंदर प्रोडक्ट आईडी है, तो इन शॉर्ट जो भी आपका चाइल्ड टेबल होगा, तो चाइल्ड टेबल है हमारा ऑर्डर, तो इसके अंदर जो फॉरेन की है और जो हमारा पेरेंट टेबल के अंदर प्राइमरी की है, इन दोनों को सिंपल हम लोग कंबाइन करते हैं क्योंकि दोनों टेबल के अंदर ये जो प्रोडक्ट आईडी है वो कॉमन है, तो उसी को हम लोग आ, पकड़ते हैं और वही कंडीशन हम लोग यहाँ पे रखते हैं। तो orders dot product ID equal to product product dot उसके बाद प्रोडक्ट आईडी और सेमीकोलन, और हम लोग इसको करते हैं एग्जीक्यूट कंट्रोल इंटर। तो अभी आप देख सकते हो आपको यहाँ पे सारी इंफॉर्मेशन मिल जाएगी। और फिलहाल तो यहाँ पे कस्टमर का नेम नहीं दिखेगा क्योंकि उसको हम लोगों ने ज्वाइन नहीं किया है, तो वो मैं आपको आगे सिखाऊंगा। तो फिलहाल तो आप देख सकते हो ये जो कस्टमर है उसने ऑर्डर किया है प्रोडक्ट आसूस लैपटॉप, उसकी प्राइस है यहाँ पे फिफ्टी थाउजेंड। क्वांटिटी फ़िलहाल जो बता रहा है वो हम लोग को ऑर्डर टेबल से यहाँ पे बता, और सॉरी प्रोडक्ट टेबल का क्वांटिटी यहाँ पे है, और ये जो क्वांटिटी है वो है हमारे ऑर्डर टेबल का, मतलब यहाँ पे अभी सब मिक्स हो जा रहा है। तो इन शॉर्ट अभी हम लोग को स्पेसिफिक कॉलम हम लोग को फैच करना है, तो वो अभी हम लोग सीखते हैं। तो सिंपल है, यहाँ पे मैंने लिखा है स्टार, तो स्टार को हम लोग निकाल देते हैं और यहाँ पे हम लोग स्पेसिफिक जो भी कॉलम हम लोग को चाहिए वो हम लोग स्पेसिफाई करते हैं। तो ऑर्डर टेबल से हम लोग को चाहिए, हम लोग को क्वांटिटी चाहिए, तो हम लोग अभी ऑर्डर टेबल से क्वांटिटी कैसे फैच करेंगे। सिंपल है, यहाँ पे आपको पहले जो भी टेबल है उसका नाम और उसके बाद यहाँ पे कॉलम का नाम, तो कुछ इस तरीके से स्पेसिफाई आपको करना पड़ेगा। तो फिलहाल तो यहाँ पे मैंने एक ही कॉलम लिखा है, तो यहाँ पे एक ही कॉलम आ रहा है। तो फ्रेंड आप देख सकते हो यहाँ पे ऑर्डर डॉट, तो वैसे तो हम लोग को यहाँ पे बहुत सारे कॉलम डिस्प्ले करना है, तो हम लोग को हर बार टेबल का नाम जो है पूरा लिखना पड़ रहा है, तो वो ना लिखना पड़े इसलिए अभी हम लोग यूज़ करते हैं टेबल Aliases, जो मैं आपको ऑलरेडी पिछले एपिसोड के अंदर सिखा चुका हूँ। सिंपल आपको लिखना है एज और उसके बाद आपको जो भी नाम देना हो वो दे सकते हो। तो सिंपल मैं यहाँ पे रखता हूँ ओ, और उसी तरीके से जो प्रोडक्ट है उसको भी हम लोग नाम दे देते हैं प्रोडक्ट एस पी। तो अभी हम लोग को यहाँ पे सिंपल लिखना पड़ेगा ओ डॉट क्वान्टिटी, तो ऑर्डर टेबल से हम लोग को क्वान्टिटी मिल जाएगा। कंट्रोल इंटर हम लोग करते हैं, तो आप देख सकते हो यहाँ पे एरर आ रहा है क्योंकि जो कंडीशन है उसके अंदर भी हम लोग को चेंज करना है, क्योंकि हम लोगों ने टेबल को रीनेम कर दिया है। तो यहाँ पे भी मैंने रीनेम कर दिया, यहाँ पे ऑर्डर का प्रोडक्ट आईडी और प्रोडक्ट का प्रोडक्ट आईडी मैच होगा, वैसे रिकॉर्ड हम लोग को चाहिए। तो कंट्रोल इंटर और कुछ इस तरीके से डेटा मिल रहा है। तो उसी तरीके से हम लोग को क्वांटिटी मिल गया। तो पहले तो हम लोग को प्रोडक्ट कौन सा है वो जानना है, तो प्रोडक्ट टेबल से हम लोग फैच करते हैं प्रोडक्ट का नाम। तो मतलब तो मैंने जो प्रोडक्ट का जो नाम है वो मैंने प्रोडक्ट टाइटल फील्ड के अंदर स्टोर किया है। तो वो तो आपके ऊपर डिपेंड करता है आप जो कॉलम है वो कॉलम का नाम क्या रखना चाहते हो। तो इसको अभी हम लोग एग्जीक्यूट करते हैं कंट्रोल इंटर। तो आप देख सकते हो जो आसूस लैपटॉप है उसकी एक क्वांटिटी ऑर्डर हुआ है। उसी तरीके से लैपटॉप आई सेवन वाला एक क्वांटिटी, उसके बाद आसूस लैपटॉप आई फाइव उसकी टू क्वांटिटी। तो इन शॉर्ट यहाँ पे जितने भी कस्टमर ने ऑर्डर किया तो सारा यहाँ पे मिक्स बता रहा है। तो अगर आपको कोई एक स्पेसिफिक कस्टमर के रिकॉर्ड चाहिए तो सिंपल हम लोग यूज़ करते हैं वेयर कंडीशन। तो ये जो इनर है और जो ऑन है वो कंडीशन रखने के बाद आप सिंपल इसके अंदर जो वेयर कंडीशन है वो यूज़ कर सकते हो। तो आप इसके अंदर कस्टमर जो है वो कस्टमर के आईडी हम लोग स्पेसिफाई करने वाले। तो कस्टमर का जो आईडी है वो कहाँ से मिलेगा हम लोग को, तो वो हम लोगों ने स्टोर किया है हमारे ऑर्डर टेबल के अंदर कस्टमर आईडी के अंदर। तो अभी हम लोग एक्चुअली मैं आपको यहाँ पे सिलेक्ट करके दिखाता हूँ, सिलेक्ट स्टार फ्रॉम ऑर्डर्स। तो यहाँ पे बहुत सारे ऑर्डर है, उसमें से ये जो आ, कस्टमर टू है सी टू, उसका हम लोग फ़िलहाल तो ऑर्डर यहाँ पे डिस्प्ले करते हैं। तो ओ डॉट, क्योंकि ऑर्डर टेबल के अंदर कस्टमर आईडी है तो ओ डॉट सिंपल हम लोग यहाँ पे स्पेसिफाई करते हैं customer ID equal to double quote के अंदर सी टू सेमी कॉलम, इसको करते हैं हम लोग एग्जीक्यूट। तो अभी हम लोग को आ, कौन से ऑर्डर दिख रहे हैं, जो कस्टमर टू ने ऑर्डर किया है वैसे ऑर्डर अभी हम लोग को दिख रहे हैं। तो उसने Asus का लैपटॉप आई फाइव वाला, आई सेवन वाला और माउस ख़रीदा है। तो आई फाइव के टू क्वान्टिटी, आई सेवन का वन और माउस का वन क्वान्टिटी उसने ख़रीदा है। तो अभी इसके अंदर हम लोग को कौन कौन सी डिटेल चाहिए तो वो अभी हम लोग को यहाँ पे स्पेसिफाई करना है। तो ऑर्डर टेबल में से हम लोग को और क्या चाहिए, तो ऑर्डर डेट हम लोग को चाहिए, तो ऑर्डर डेट रख दिया, इसको करते हैं एग्जीक्यूट। तो इस टाइम पे ऑर्डर हुआ है, ठीक है। उसके बाद हम लोग को जानना है कि उसने मतलब जो फाइनल अमाउंट है वो कितना हुआ, तो वो भी हम लोग को जानना है। तो वो हम लोग इसके अंदर कैलकुलेट करेंगे। तो हमारे पास है क्वांटिटी और जो प्राइस है वो हम लोग को किसमें से मिलेगा, तो प्रोडक्ट टेबल में से। तो वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। पहले सिलेक्ट स्टार फ्रॉम प्रोडक्ट्स, तो आप देख सकते हो प्रोडक्ट टेबल में हमारे प्राइस फील्ड है, तो उसी का हम लोग यूज़ करने वाले हैं। तो सिंपल मैं यहाँ पे लिखता हूँ पी डॉट प्राइस, उसके बाद मल्टीप्लाई हम लोग यहाँ पे कैलकुलेशन करने वाले हैं, ठीक है। क्योंकि हम लोगों ने जो फाइनल अमाउंट है वो हम लोगों ने टेबल के अंदर स्टोर नहीं किए, तो उसको हम लोग सिंपल कैलकुलेट कर सकते हैं। तो प्राइस तो हम लोग को मिल गया। उसके बाद ऑर्डर मतलब कितनी क्वांटिटी ऑर्डर किया है, तो वो ऑर्डर टेबल में से हम लोग क्वांटिटी को फैच करते हैं और इसको हम लोग करते हैं रन कंट्रोल एंटर। तो आप देख सकते हो ये जो कस्टमर है जिसने Asus laptop i five generation जो सीपीयू है उसने टू क्वांटिटी ऑर्डर किया, तो कुछ इस तरीके से उसका फाइनल अमाउंट यहाँ पे बन रहा है। ठीक है फ्रेंड्स, तो आप देख सकते हो ये जो कॉलम का नाम है कुछ इस तरीके से वियर्ड आ रहा है। तो इसके अंदर भी हम लोग एलियास का यूज़ कर सकते हैं और इसके अंदर कुछ इस तरीके से हम लोग कॉलम का नाम दे सकते हैं ऐस करके कंट्रोल इंटर। तो आप देख सकते हो अभी कुछ इस तरीके से ब्यूटीफुली हम लोग को रिकॉर्ड मिल रहा है। तो फ्रेंड कुछ इस तरीके से जितने भी कॉन्सेप्ट हम लोगों ने पिछले एपिसोड के अंदर सीखे थे सारे के सारे कॉन्सेप्ट अभी हम लोगों ने एक ही क्वेरी के अंदर यूज़ कर लिया है। टेबल एलियासेस, फिर सिलेक्ट, फिर वेयर कंडीशन। ठीक है फ्रेंड्स, तो एक भी टॉपिक आपको स्किप नहीं करना है, हर एक टॉपिक देखो, स्टेप बाय स्टेप जाओ, तभी आपको हाई लेवल वाले कॉन्सेप्ट समझ में आएंगे। तो कुछ इस तरीके से हम लोग जब भी मतलब सॉफ्टवेयर डेवलप करते हैं, हम लोग को कुछ डेटा हम लोग को फ्रंट एंड में भेजना होता है, एपीआई के अंदर जो बैक एंड के अंदर हम लोग जब प्रोसेस करते हैं तो कुछ इस तरीके से हम लोग क्वेरी लिखते हैं, दो टेबल से हम लोग डेटा फैच करके और यूज़र को कुछ इस तरीके से डेटा दिखता है। और अगर आप चाहो तो जनरली हम लोग को जब हम लोग ऑर्डर करते हैं तो हम लोग को ऑर्डर आईडी भी मिलता है, तो ऑर्डर आईडी आप इसके अंदर रख सकते हो। तो कुछ इस तरीके से ऑर्डर टेबल में से ऑर्डर आईडी, कंट्रोल इंटर, तो स्टार्टिंग में आपको ऑर्डर आईडी मिल जाएगा। तो कुछ इस तरीके से हम लोग दो टेबल को ज्वाइन करके हम लोग डेटा फैच कर सकते हैं। और फ्रेंड इसके अंदर ये जो ऑन कंडीशन है ये आपको ज़रूर रखना है। अगर आप इसको रखोगे नहीं तो टेबल को समझ में ही नहीं आए, मतलब ये जो क्वेरी है इसको समझ में ही नहीं आएगा कि इसको करना क्या है। तो अगर इसको आप एग्जीक्यूट करोगे तो कुछ नहीं, वो रिकॉर्ड तो लेके आएगा, लेकिन आपको सारे डबल डबल रिकॉर्ड आपको मिलेंगे, मतलब बहुत सारे रिकॉर्ड आपको मिलने वाले। ठीक है, तो इन शॉर्ट वो काम नहीं करता है अच्छे से। तो इसीलिए आपको ये जो ऑन कंडीशन है, मतलब ये जो चाइल्ड टेबल है उसकी Foreign Key और जो पेरेंट टेबल के अंदर Primary Key, तो इन दोनों को आपको कंबाइन करना है। तो चाहो तो ये जो पार्ट है ये आप आगे रख सकते हो और ये जो पार्ट है आप इक्वल टू के बाद पीछे रख सकते हो, उससे कुछ फ़र्क नहीं पड़ता है। सिंपल आपको ऑन के बाद जो भी प्राइमरी की Foreign Key है उसको आपको अच्छे से स्पेसिफाई करना है, अदरवाइज फिर मैंने आपको बताया मल्टीपल रिकॉर्ड आपके आने वाले। तो फ्रेंड कुछ इस तरीके से अभी हम लोग को ये जो डेटा मिल रहा है, सॉरी इसको हम लोग फिर से रन करते हैं, तो ये जो तीन ऑर्डर हम लोग को मिल रहे हैं तो वो तीन ऑर्डर किसके हैं, तो कस्टमर टू के। लेकिन अभी समझो हम लोग को ऐसी रिपोर्ट जनरेट करनी है जिसके अंदर सारे कस्टमर के ऑर्डर हम लोग को चाहिए। तो सिंपल मैं क्या करूँगा, यहाँ से मैं निकाल देता हूँ। तो एक्चुअली इसको मैं पहले कर लेता हूँ कॉपी, उसके बाद हम लोग यहाँ पे पेस्ट कर देते हैं और यहाँ से हम लोग कंडीशन निकाल देंगे क्योंकि हम लोग को सारे कस्टमर का रिकॉर्ड चाहिए। तो अभी हम लोग करते हैं इसको एग्जीक्यूट। तो आप देख सकते हो कुछ इस तरीके से फिलहाल तो डेटा आ रहा है, तो हम लोग को इसके अंदर पता नहीं चल रहा है कि ये जो प्रोडक्ट है कौन से कस्टमर ने ऑर्डर किया है। तो इस केस में हम लोग को कस्टमर का डेटा चाहिए। तो अभी आप सोचोगे कि ऑर्डर टेबल के अंदर हम लोग के पास कस्टमर आईडी तो है ही, उसको हम लोग यूज़ करते हैं, तो नो प्रॉब्लम, इसके अंदर हम लोग को कस्टमर आईडी मिल रहा है, लेकिन हम लोग को कस्टमर का नाम चाहिए, ठीक है। तो हम लोग को नाम से पता चलेगा कौन से कस्टमर ने ऑर्डर किया, आईडी से तो हम लोग को कुछ पता नहीं चलता है। तो इन शॉर्ट कस्टमर टेबल से हम लोग को नाम फेच करना है। तो ये क्वेरी के अंदर हम लोग को कस्टमर टेबल को भी ज्वाइन करना पड़ेगा। तो अभी हम लोग सीखने वाले हैं inner join with three table, मतलब कितने भी टेबल के साथ आप ज्वाइन कर सकते हो। तो सिंपल सा सिंटेक्स है वो अभी हम लोग सीखने वाले हैं। तो अभी आ जाओ MySQL वर्कबेंच के अंदर। तो जैसे हम लोगों ने प्रोडक्ट टेबल को ज्वाइन किया था ऑर्डर टेबल के साथ, तो एक्चुअली ये जो ऑर्डर टेबल है, ऑर्डर जो फ्रॉम वाला जो है वो मैं नीचे ले लेता हूँ तो आपको अच्छे से समझ में आएगा। तो ऑर्डर टेबल को हमने ज्वाइन किया था प्रोडक्ट के साथ, जिसके अंदर प्रोडक्ट आईडी और ऑर्डर की प्रोडक्ट आईडी सेम थी। उसी तरीके से हम लोग क्या करना है, तो ये जो इनर है और जो ऑन है वो सिंटेक्स ख़त्म होने के बाद दूसरा टेबल ज्वाइन करना हो तो वो आप डायरेक्टली यहाँ पे स्टार्ट कर सकते हो। इसके अंदर भी आपको लिखना है Inner Join, और अभी हम लोग को कस्टमर टेबल से ज्वाइन करना है तो इसके अंदर भी मैं यहाँ पे कस्टमर टेबल और उसको भी हम लोग Aliases दे देते हैं एज अ सी, और उसके बाद यहाँ पे कंडीशन, ऑन के बाद कंडीशन रखना कंपलसरी है। तो ऑर्डर टेबल के अंदर है हमारी कस्टमर आईडी इक्वल टू, और उसके बाद कस्टमर टेबल के अंदर है हमारी प्राइमरी की कस्टमर आईडी। तो अभी जैसे मैंने आपको database यहाँ पे सिखाया था, टेबल मैंने आपको बना के दिखाया था, तो वही यहाँ पे अभी हम लोग यूज़ करने वाले, ठीक है। तो कस्टमर के अंदर ये जो कस्टमर आईडी है ये हमारी प्राइमरी की और ऑर्डर टेबल के अंदर कस्टमर आईडी Foreign की, तो इन दोनों को हम लोग ज्वाइन करेंगे। और उसी तरीके से प्रोडक्ट टेबल की पीआईडी और ऑर्डर टेबल की पीआईडी, तो इन दोनों को हम लोग ज्वाइन करेंगे। तो तो फ्रेंड जब भी हम लोग जनरली जब भी हम लोग ज्वाइन करते हैं तो जो जो हमारा चाइल्ड टेबल होता है तो उससे उससे हम लोग हमेशा क्वेरी लिखना स्टार्ट करते हैं। तो आप देख सकते हो क्वेरी के अंदर यहाँ पे मैंने सबसे पहले स्टार्ट किया था ऑर्डर टेबल से, फिर ऑर्डर टेबल के बाद प्रोडक्ट टेबल, फिर कस्टमर टेबल, कुछ इस तरीके से ज्वाइन किया है। तो ये कॉन्सेप्ट आप यूज़ कर सकते हो। तो कस्टमर टेबल में से अभी हम लोग को चाहिए कस्टमर का नाम, तो आप सिंपल यहाँ पे लिख सकते हो सी, और कस्टमर आईडी तो हम लोग को दिखाना नहीं है, तो कस्टमर टेबल से हम लोग को चाहिए नेम, तो मैं यहाँ पे लिखता हूँ फुल नेम। एक्चुअली जो फील्ड का नाम है वो मैंने रखा है फुल नेम, तो फुल नेम आ गया और इसको हम लोग करते हैं एग्जीक्यूट। तो फ्रेंड आप देख सकते हो अभी हम लोग को प्रॉपरली यहाँ पे डेटा मिलेगा। तो जो विराट नाम का यूज़र है उसने इस डेट को ये प्रोडक्ट ऑर्डर किया एक क्वांटिटी में और ये उसका टोटल हुआ। तो कुछ इस तरीके से हम लोग को अभी प्रॉपरली डेटा मिल रहा है। मतलब तीन चार टेबल जितना भी आपको ज्वाइन करना हो उसको आप ज्वाइन कर सकते हो और डेटा फैच कर सकते हो। सिंपल आपको यहाँ पे लिखना है Inner Join और आपके जो भी पेरेंट टेबल है उसका नाम, उसके बाद Inner Join पेरेंट टेबल है उसका नाम, और दोनों टेबल के बीच में जो कॉमन होगा वो आपको यहाँ पे कंबाइन करना है। और फ्रेंड आपको यहाँ पे कंफ्यूज नहीं होना है। तो ये जो ज्वाइन हो रहा है तो ये ज्वाइन किसके बीच में हो रहा है, कस्टमर और ऑर्डर टेबल के बीच में। तो ये याद रखना, फ्रॉम के बाद जो भी आपने टेबल स्पेसिफाई किया होगा उसके साथ ये ज्वाइन परफॉर्म होगा, ना कि प्रोडक्ट के साथ। तो आप सोचोगे प्रोडक्ट और कस्टमर में तो कोई कॉमन है ही नहीं, तो फिर लोचा होगा, तो ऐसा बिल्कुल नहीं है। ऑर्डर टेबल और कस्टमर टेबल के बीच में कॉमन क्या है, तो कस्टमर आईडी। तो इन दोनों के बीच में होने वाला है ज्वाइन। ठीक है फ्रेंड्स, तो ज़्यादा मत सोचो, आपको ये जो सिंटेक्स है इसकी थोड़ी प्रैक्टिस करो तो आपको ऑटोमेटिकली आइडिया आ ही जाएगा। तो फ्रेंड फिलहाल के लिए इस एपिसोड में इतना ही। जितना भी आपको टाइम मिलता है अच्छे से प्रैक्टिस करो, डिसिप्लिन रखो और जो भी टाइम मिले अपने आप पे उसको खर्च करो, यूज़ करो। और फ्रेंड ये जो मैंने आपको टेबल बनाया, ये जो सिंटेक्स है और उसके बाद ये जो क्वेरी मैंने अभी बताया, ये मैं आपको डिस्क्रिप्शन में शेयर कर दूंगा लिंक, तो वहाँ से आप ले सकते हो। तो फिलहाल के लिए इस एपिसोड में इतना ही। और अगर मेरे जो ट्यूटोरियल है वो अगर आपको कुछ सीखने के लिए हेल्प कर रहा हो तो ये दूसरों को भी हेल्प करेगा, इसलिए आपके फ्रेंड फैमिली के अंदर जिसको भी सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट में इंटरेस्ट है, coding में इंटरेस्ट है, स्टार्टिंग से कोड सीखना है, उन सभी के साथ आप ये मेरे सारे ट्यूटोरियल जरूर जरूर शेयर कर सकते हो। ठीक है फ्रेंड्स, तो फिलहाल के लिए इस एपिसोड में इतना ही। Thank you.